वेलकम टू सरस्वती क्लासेज जैसा कि आपको थमनेल से पता चल गया होगा कि आज अपने जितने भी अर्वी वर्ड हैं उनको ट्रिक से याद करेंगे काफी स्टुडंट के कमेंट मैसेज और फेस्बूक पर मैसेज आ रहे थे कि सर इन वर्डों को याद करने की एक ट्रिक बताईए तो चोटी सी कोशिश किये मैं स्टुडंट अगर आपको ये कोशिश अच्छी लगे तो प्लीज यार लाइक और कमेंट जूर करके बताना कि को कैसी लगी है हो जो बंदे डिसलाइक करते हैं डिसलाइक करो क्यूंकि भारत 1947 के बाद अज़ाद है सबको अगर नहीं आती तो अपने कोशिश करेंगे आ Πो वह भी समझाने की देशल सब्द की मैंने एक अच्छी ट्रिक बनाई है, बहुत जल्दी वीडियो आपके सामने अप्लोड करूआ, फिर रहेगे विदेशी शब्द, विदेशी शब्द में स्टूडन पांच होते हैं, एक तो अर्बी, फार्सी, तुर्की, इंग्लिश और पुर्तगाली, तो इन पांचों को मैंने ट्रिक से बनाया तकि आपको ये वर्ड सारे याद हो जाएं, तो कोशिश की आए, इत स्टार्ट करते हैं, ज्यादा टाइम विस्ट ना करते हुए, कहता है कि मेरे जिले की तहसील के हलवाई, तो पहला क्या हगए, जिला निकलाया है यहां से, तहस पिल सब्सक्राइब नगता निकला आए तो लाई या जिला आ गया साथ State कि मेरे जिले की हलवाई नगध लेकर इमान से काम करते हैं तो मेरे जिला जिला आ गया तैसील आ गया नगद आ गया अलवाई ओगया इनाम आ गया ठीक है यह पांच वरडाय पहली लाइन से नेक्स्ट लाइन वड़ते हैं आप दो दो बार लाइन को रिपीट कर जाएं तकि आपको लाइने याद हो जाएं फिर आता है नेक्स्ट लाइन कहता है कि अरब की अदालत में क्योंकि अपने अरबी वर्ड पर रहे हैं तो अरब की अदालत में अल्ला के इशारों वे इरादों से काम होता है तो पहला वड़ आ गया अरबी ठीक अरब फिर किताब आ गया फिर अल्ला फिर इशारा फिर इरादे अरब की अदालत में अरब की किताब में अल्ला के इरादों वे इशारों से काम होता है ठीक है पांच वरड यहां से निकल आए नेक्स्ट लाइन और पड़ते हैं कहता है कि अरब की अदालत में अजीब अमल का आदमी ही आजाद रह सकता है तो अरब तो अपने वहाँ कर लिया था यहाँ अधालत अजीब अमल आदमी और आजाद पांच वर्ड यहां से निकला है इट मिंस तीन लाइनों में अपने कितने 15 वर्ड कर लिए वो भी छोटी सी एक राइम के द्वारा तो पहली लाइन कहती कि मेरी जिले की तहसील के हलवाई नगद लेकर इमान से काम करते हैं दूसरी लाइन कहती स्टुडेंट कि अरब की किदाब में अल्ला के इरादों वे इशारों से काम होता है और तीसरी लाइन यह लिखिया आपके सामने कि अरब की अधालत में अजीब अमल का आदमी अजाद रह सकता है तो नेक्स्ट और पढ़ते हैं स्टुडेंट, नेक्स्ट लाइन बोलता है कि अरब में अरब कंट्री में कोई इलाज करवाना है किसी चीज़ का, तो अपने को इंतजार करना पड़ेगा, और अगर अगर अपनी दिखाने है कि अपनी इज़त क्या होगी, तो उसके लिए अ इनाम देने का स्टीफा देना पड़ता है, अरब में इलाज का इंतजार करना और इज़त में इनाम का स्टीफा देना पड़ता है, तो पहला क्या आगा स्टुडेंट, पहला आया स्टुडेंट, यहां से इलाज निकल गया, इंतजार आगया, इज़त आगया, इनाम आग या किसी भी यूनिवस्टी के टीचर की लेक्चरार की बुक है व्याकरण की या उसने 40-50 वड़ हर किताब में एक जैसे वर्ड दियू है mostly 40 या 50 उनको अपने ट्रिक्स से पढ़ेंगे ताकि इन फ्यूचर कभी भी एक्जाम में आए तो आप उसको दोरा सको नेक्स्ट लाइन है कि अर्भी उलाद के कमाल से तो कानून पर भी कभजा हो जाता है अब कहा जाता है कि जो अर्भ के उलाद होती है उसका कमाल इतना जबरदस्त है कि वहां के कानून पर भी अपने कभजा कर सकते हैं तो अर्भी उलाद के कमाल से तो कानून पर भी कभजा क दवा दीजिए ठीक है और कमेंट कर दीजिए आपको कैसी लगे वीडियो तो next line पढ़ते हैं अर्ब में जुर्माना तारिक में ताकत होती है क्या होती है अर्ब में जुर्माना तारिक में बहुत ताकत होती है student तो जुर्माना निकलाया यहां से तारिक निकलाई और ताकत तीन वड यहां से निकलाए, पांच, पांच, पंदरा, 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 चार, उननिस, उननिस और पांच, चोबीस, चोबीस और तीन, सताइस, 27 वड आपके चार लाइनों में आपको याद हो चुके हैं, ठीक है, वो भी एक छोटी से राइमों के दुआरा, ठीक है, अब ठीक है, तराज्यू हो गया, तमाशा हो गया, दुनिया हो गया, तुफान हो गया, चार वड यहां से निकला लिए, अपने, नेक्स लाइन के और बढ़ते हैं स्टुडेंट, कहता है कि, अरभी दफ्तर में, शत्रंज, अरभी दफ्तर में, शत्रंज का हिसाब होता है, तो कि वकील के फैसले की मदद से गरीब जनाब ने चश्मा पहन कर नगत पर बहस की तो पहला वर्ड निकलाया वकील फिर फैसला फिर मदद फिर गनीब फिर जनाब फिर बहस फिर नगत फिर चश्मा तो यहां से कितने वर्ड निकले दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ वर्ड निकले ठीक है student क्या line क्या थी कि वकील के फैसले की मदद से गरीब जनाब ने चश्मा पहन कर नगत पर बहस की next line कर बढ़ते हैं कहता है कि सुबह दोलत का नशा फकीर में चड़ गया सुबह दोलत का नशा फकीर पे चड़ गया ठीक है तो यहां क्या आएगा student सुबह आगी दोलत होगी नशा होगया फकीर होगया यह चार वर्ड है student यह चार वर्ड हैं जो किसके हैं अर्बी के वर्ड हैं ठीक है उसके बाद कुछ और वर्ड है जो दो-तिन जो इसे ट्रिक में फुट नहीं वाटे लेकिन मैंने उसको आपको अलग से बताना मुनासिब समझा तो यहां क्या होगा एक तो मतलब होगा मतबल ठीक है एक लिफाफे होंगे एक जलला और एक जवाब होगा यह चार वरड है जो क्या अर्भी के वरड ठीक है इसके बाद अपने कुछ देशेज वरड पढ़ेंगे चार लाइनों में अपने लगबख 20 या 38 वरड पढ़ेंगे इसके फिर इसको फ्री दॉडच के पढ़ेंगे फिर उसके क्या काते हैं प्रेवाब